चलिए पेपर का देखते हैं। पेपर वैसे मैं कहूँगा पेपर आसान था, लेकिन वर्ड ट्रिकी थोड़ा बना दिया गया। चलिए एनीवेज, उसी को लेके बच्चे थोड़ा सा डर रहे हैं कि क्या होगा नहीं होगा। कोई बात नहीं, देखिए सबसे पहले तो डर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है, पेपर अच्छा जाता है या पेपर ख़राब जाता है, कुछ भी होता है, तो ज़िंदगी नहीं ख़त्म होती। तो आप स्टे फोकस रहिए कि हम लर्निंग कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, और अगर आपको अपने ऊपर विश्वास है तो बहुत अच्छा आपका एग्जाम जाएगा, ठीक है ना। चलिए सर, क्वेश्चन नंबर टू, दो हज़ार जो बाईस के पेपर में आया, कहता है द क्वांटिटी प्रोडक्शन कंपोनेंट्स आपका कहता है मार्केट में बीस हजार unit, sorry the quarterly, quarterly production of a company produce capacity unit, unit की बात कर रहा है, आप ध्यान दीजिएगा। कहता है हम ना क्वार्टरली, एक क्वार्टर में ना हम बीस हजार यूनिट, हम ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट प्रोड्यूस कर रहे हैं। एक क्वार्टर में हम बीस हजार यूनिट प्रोड्यूस कर रहे हैं। सो that अगर देखा जाए एक साल में कितने क्वार्टर होंगे, एक साल में चार क्वार्टर होंगे, तो अस्सी हजार यूनिट प्रोड्यूस करेंगे। That is unit, each unit point five K G, और एक यूनिट पॉइंट फाइव के जी लगता है तो बताओ कितने किलो सामान की जरूरत पड़ेगा, तो चालीस हजार केजी एक साल में सामान की जरूरत पड़ेगी। क्लियर है आपको ये पॉइंट? एक साल में चालीस हजार किलो जरूरत पड़ने वाली है। आगे पढ़ें क्या कहता है, the cost of placing order raw material सौ रुपए, यानी ऑर्डरिंग कॉस्ट आपका सौ रुपए है, ठीक है। ऑर्डरिंग कॉस्ट के बाद क्या कहता है, इन्वेंट्री कॉस्ट जो कैरिंग कॉस्ट है वो दो रुपए है, तो सी that is दो रुपए। आगे देखें द लीड टाइम प्रोक्योरमेंट, यानी आपको अपने पास सामान को रखना होगा, रॉ मटेरियल को छत्तीस दिन रखना है अपने सामान को, छत्तीस दिन अपने पास हमेशा स्टॉक को रखना है। Lead time, time for procurement of raw material, आप एनी टाइम अपने पास छत्तीस दिन का स्टॉक मेंटेन करते हैं और साथ के साथ आप सेफ्टी हजार किलो का भी लेके चलते हैं, मतलब छत्तीस दिन का तो स्टॉक रखेंगे ही दुकान में, हजार किलो और होना चाहिए। Of raw material maintain by the company, company इतना रॉ मटेरियल अपने स्टॉक में मेंटेन करती है। The company has been able to आपका negotiate following discount structure with our raw material. बोलता है कंपनी को कुछ स्ट्रक्चर मिला है नेगोशिएट, बोलता है अगर आप छह हजार यूनिट खरीदोगे तो कोई डिस्काउंट नहीं है, अगर छह से आठ के बीच में खरीदोगे तो डिस्काउंट चार सौ रुपए पर ऑर्डर मिल जाएगा, हर ऑर्डर पे। वहां पे ध्यान दीजिएगा चार सौ रुपए पर ऑर्डर है, पर यूनिट नहीं है। और यहां पे कितना डिस्काउंट मिलेगा आपको, दो, यहां पे ये और ये सारी चीजें यहां पे इंफॉर्मेशन गिवन है कि इतने रुपए हमें डिस्काउंट पर ऑर्डर मिल जाएगा। ऑर्डर करेंगे जैसे हमने आठ हजार से सोलह हजार, तो जितनी बार ऑर्डर जाएगा उसका हमें ये डिस्काउंट मिल जाएगा।
चलिए, अगर 6000 से नीचे करेंगे तो कोई डिस्काउंट नहीं है। क्या क्या कहता है? कहता है कैलकुलेट री ऑर्डर पॉइंट, मतलब आपके गोडाउन में स्टॉक खत्म हो जाए और आप ऑर्डर कर दो, और मान के चलो साल में कितने दिन होते हैं साहब, 30 दिन। पहले पॉइंट का आंसर, साल में अगर आपका, आपका मंथ में, सॉरी मंथ में कितने डेज हैं, 30 डेज, तो ईयर में कितने होंगे साहब, ईयर में 30 दिन इंटू में 12 यानी 360 दिन। और आपका ईयर में यूज कितना है, ईयर में कंज्यूम कितना कर रहे हो, ईयर में कंजम्पशन कितना है सर, आपने अभी निकाला ईयर का 40,000 किलो है, ईयर का कंजम्पशन कितना है 40,000 किलो और 360 दिन, तो पर डे यूज कितना होगा, पर डे यूज कितना है आपका, देख लेते हैं अभी फटाफट से पर डे यूज क्या होगा। 40,000 डिवाइडेड बाय 360, one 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 point one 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 सोन आ रहा है। तो 36 डे का रखना है तो 36 डे में कितना हमें हमारे पास स्टॉक होगा, तो one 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 point one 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 into में 36, तो कितना होगा इंटू 36, that is 4000 आ गया, ये 4000 आ गया। और आपको प्लस सेफ्टी भी रखना है, सेफ्टी भी रखना है, कितना रखना है 1000, क्वेश्चन में सवाल में कह रहा था। तो 5000 जैसे ही आपके यूनिट पहुंचेंगे आपका रीऑर्डर पॉइंट आ जाएगा। फर्स्ट पार्ट खत्म। फर्स्ट पार्ट में क्या कहता है, calculate the reorder point taking 30 day. Reorder point क्या है sir, that is reorder point, reorder point, पहला पॉइंट खत्म हो गया सर। ठीक है, पेपर बड़ा क्वेश्चन इतना मुश्किल नहीं था, लेकिन हाँ लैंग्वेज में जरूर कहूंगा मुश्किल है इसका। कहता है प्रिपेयर द स्टेटमेंट शोइंग, कोई ऐसा स्टेटमेंट बनाइए जहां टोटल कॉस्ट आपका procurement and storage of raw material after considering the discount, जो ये डिस्काउंट दे रहा है, द कंपनी सेलेक्ट द कंपनी का ऐसा बनाइए जहां पे सबसे सस्ता पड़े कंपनी का। कहता है आप बनाइए, एक तो एक बार ऑर्डर लें तो क्या होगा, दो बार ऑर्डर लें तो क्या होगा, चार बार ऑर्डर लें तो क्या होगा, छह बार ऑर्डर लें क्या हो एक साल में, यानी इतने स्टेजेस बना दीजिए आप। ओके सर, ओहो, हमने लेस देन और मोर देन वाला किया था, इन्होंने थोड़ा सा कम, हमारा काम आसान कर दिया। क्या आसान करा, साइज ऑफ ऑर्डर कहता है कि साइज में एक बार मंगाएंगे तो एक आपकी क्वांटिटी कितनी डिमांड है पूरे साल की, चालीस हजार। तो कहते हैं अगर एक बार मंगाएंगे तो क्या होगा, तो एक बार हमारा साइज क्या होगा, चालीस हजार। फिर कहता है दो बार मंगाएंगे तो कितने का साइज होगा, तो आपको ये चालीस हजार ही दो बार में मंगवाने हैं, चालीस हजार दो बार में मंगवाने हैं, तो आपके बीस हजार ईच होगा। फिर तीसरे में कहता है कितना सर, तीसरे में कहता है कि आपको मंगवाना कितना है, चार बार में मंगवाना है। तो चार बार में अगर मंगवाते हैं आप तीसरे पॉइंट में चार बार में, तो आपको चालीस हजार कितने बार में मंगवाना है सर, चार बार में मंगवाना है। तो एक बार में कितना मंगवाएंगे, मैं साइज बता रहा हूं एक बार का, that is दस हजार। फिर चौथे पॉइंट में बोलता है आपको चालीस हजार जो मंगवाने हैं ना, वो कितने में बोला इन्होंने, चालीस हजार छह बार में बोला है। तो आपको कितना साइज रहेगा ऑर्डर का, क्योंकि जितने बार आप वहां पे जाएंगे उतने बार ऑर्डरिंग कॉस्ट लगेगा, that is चालीस छः, ये छः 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 हो गया, ठीक है। हमें यहां सवाल में ना एनुअल कॉस्ट तो दे नहीं रखा, तो जिसका ऑर्डरिंग कॉस्ट सबसे कम होगा, क्योंकि इसने पर ऑर्डर कॉस्ट बोला। एक बार हम देख लें कि सवाल के अंदर क्या पर यूनिट कॉस्ट दे रखा है, नहीं जी, पर यूनिट कॉस्ट हमें सवाल में नहीं दी। तो हम देखते हैं ऑर्डरिंग कॉस्ट पहले, ऑर्डरिंग कॉस्ट, और इसके साथ साथ आपको ये भी फोकस करना है, ये इस यूनिट के हिसाब से डिस्काउंट मिलेगा। पहला पॉइंट में हम क्या कर रहे हैं, तीस हजार से ऊपर ले रहे हैं चालीस हजार, तो हर ऑर्डर पे हमारा कितना डिस्काउंट बन जाएगा सर, चार हजार रुपये डिस्काउंट बन जाएगा हमारा पर ऑर्डर पे, हर एक ऑर्डर पे हमारा चार हजार। इसके बाद देखिए <clears throat> ordering cost बोले तो एक चक्कर लगेगा, चालीस हजार में एक चक्कर लगेगा, और हर एक चक्कर का ऑर्डरिंग कॉस्ट सौ रुपए है, एक चक्कर लगेगा तो सौ रुपए का खर्चा। अब दो हजार बीस हजार एक बार में लाओगे, दो चक्कर लगेगा तो दो सौ रुपए का खर्चा, चार चक्कर में चार सौ रुपए का खर्चा, छह चक्कर में छह सौ रुपए का खर्चा। अब कैरिंग कॉस्ट कर लेते हैं, रखने का खर्चा। सर कैरिंग कॉस्ट का अगर मैं थोड़ा सा फॉर्मूला बताऊं ना, तो कैरिंग कॉस्ट होता है हमारा E O Q divided by two into में सी, कैरिंग कॉस्ट। तो ई ओ क्यू एक ऑर्डर यही है, E O Q divided by two बीस हजार, और सी कितना है दो रुपए, दो रुपए के हिसाब से है। तो कैरिंग कॉस्ट कितना होगा हमारा, चालीस हजार डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय कितने सर, दो इंटू में दो, that is चालीस हजार रुपए।
यहां पे क्या होगा सर, बीस हजार है डिवाइडेड बाई टू इंटू में टू, that is बीस हजार। और यहां पे क्या होगा सर, दस हजार है डिवाइड टू और इंटू टू, इंटू टू क्या है, एक दो रुपए पर कैरिंग कॉस्ट था वही, तो दस हजार। और अगले वाले का क्या होगा sir, six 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 divided by two into में सिक्स, यानी six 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 six. Sir अब डिस्काउंट ऑफर किया जा रहा है, डिस्काउंट ऑफर किया जा रहा है, और डिस्काउंट में क्या ऑफर किया गया, बोला गया इतने यूनिट में इतने का डिस्काउंट, इतने यूनिट में इतने का डिस्काउंट पर ऑर्डर, ठीक है ना। देखते हैं, तो बोला गया कि अगर आपका पहला क्या है हमारा चालीस हजार है, तो बोलता है हर एक ऑर्डर में पर ऑर्डर में चार हजार का डिस्काउंट। तो पहले वाला ऑर्डर ये है, तो यहाँ पे डिस्काउंट की अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा चार हजार। चलिए सर, दूसरे वाले में क्या था हमारा, बोला गया सोलह से अगर आपका तीस होगा, सोलह से तीस के बीच में होगा तो आपको बत्तीस सौ रुपये पर ऑर्डर होगा। तो सोलह सौ तीस में अगर देखा जाए तो हमारा यही आ गया बीस हजार, सोलह से तीस के बीच में। और ये दो बार ऑर्डर गए हैं, कितने बार ऑर्डर गए हैं ये, नंबर ऑफ ऑर्डर दो हैं। तो अब कितने रुपए डिस्काउंट बोला इसने, डिस्काउंट कम करा बत्तीस सौ रुपए, तो दो ऑर्डर पे कितने हो जाएंगे सर, बत्तीस सौ और गुणा में दो बार तो चौसठ सौ का डिस्काउंट मिल पाएगा यहाँ। इसके बाद कहता है कि अगर आप आठ हजार से सोलह हजार के बीच में रखेंगे, यानी दस से आठ भी इसी में, तो दो हजार रुपये पर ऑर्डर मिलेगा। तो आप देखिए, आप आठ हजार से दस हजार पर ऑर्डर कितना है, दस हजार का है, तो आठ से आठ हजार से लेकर सोलह हजार इसी कैटेगरी में फॉल होगा। कितनी बार चक्कर लगेंगे, चार बार, हर बार डिस्काउंट लोगे तो दो हजार एक बार का डिस्काउंट इंटू में चार बार, तो टोटल कितने डिस्काउंट मिल गए, आठ हजार। इसके बाद कहता है कि अगर आप छह हजार से लेके आठ हजार के बीच में रखोगे तो चार सौ रुपए का डिस्काउंट मिलेगा। तो ये देखो छह हजार से ऊपर है और आठ हजार के बीच में, तो चार सौ का डिस्काउंट मिलेगा। कितने चक्कर लग गए, छह, तो चार सौ गुना में छह यानी चौबीस सौ का डिस्काउंट मिल गया। अगर हम बात करें टोटल कॉस्ट की, अगर कॉस्ट की बात करें तो सौ रुपए और चालीस हजार सौ रुपए। यहां पे डिस्काउंट कैसे आएगा सर, सौ रुपए का खर्चा प्लस चालीस हजार माइनस में चार हजार का डिस्काउंट, यानी छत्तीस हजार एक सौ का कॉस्ट आ रहा है यहाँ पे। दो सौ प्लस में बीस हजार माइनस में चौसठ सौ, यहाँ पे तेरह हजार एक सौ का कॉस्ट। जहां पे सबसे कम कॉस्ट होगा वही बेटर है। चार सौ प्लस दस हजार माइनस में आठ हजार, यहाँ पे सर चौबीस सौ रुपये का कॉस्ट आ रहा है। छह सौ प्लस में सिक्स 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 माइनस में चौबीस सौ, यहाँ पे अड़तालीस सौ छियासठ रुपये का कॉस्ट आ रहा है। तो आप मुझे बताइए सबसे लीस्ट कॉस्ट कहाँ पे है, सबसे लीस्ट कॉस्ट कहाँ पे है? इस टाइप का हमने टोटल कॉस्ट के बेसिस पे तो किया है, सिर्फ इसके ऊपर नहीं किया, थोड़ा सा हट के सवाल था। तो आप पाएंगे सर सबसे लीस्ट कॉस्ट जो है ना, जो आप बोल रहे हो वो ये है।
तो यानी ये वो क्वांटिटी है जहां पे सबसे कम है। तो सवाल में क्या पूछा गया था एक बार देख लेते हैं। सवाल में पूछा गया था कि आपको प्रिपेयर स्टेटमेंट करना है प्रोक्योरमेंट शॉर्टेज इज इनके ऑर्डर कॉस्ट पे। तीसरा क्वेश्चन अब ये पूछ लिया, state number of order which company should be place minimise the cost, number of order EOQ into consideration. ठीक है सर, अगर आप ईओक्यू कंसिडरेशन करते हुए आप बताइए मिनिमाइज कहाँ होगा, तो आप देखेंगे मिनिमाइज कॉस्ट कहाँ हो रहा है हमारा, यहां पे हो रहा है मिनिमाइज कॉस्ट। तो ये बता देंगे हमारा जो फोर, चार ऑर्डर है, फोर ऑर्डर वाला होगा। और इसने बोला ईओक्यू को भी एक बार कंपेयर कर लेना सर, तो ईओक्यू भी निकालोगे तो ईओक्यू के हिसाब से अगर निकालते हो तो ऑर्डरिंग कॉस्ट कैरिंग कॉस्ट कितना होगा वो आप देख लोगे। सबसे पहले आपको एक बार क्या निकालना पड़ेगा, ईओक्यू। तो चलो ईओक्यू को भी निकाल लेते हैं, क्योंकि सवाल में लास्ट में बोला गया है कि after taking EOQ consideration, EOQ consideration के बाद, तो ईओक्यू क्या बनता है sir, EOQ is equal to two A O divided by C. Sir two और ए क्या है सर, हमें याद ही हो गया है चालीस हजार, ओ भी याद हो गया है सौ रुपये, और सी कितना है सर, याद हो गया है दो रुपये। इनका अंडर रूट निकाल देंगे तो क्या आ जाएगा, कहा गया दो हजार, दो हजार है। तो ईओक्यू के हिसाब से कॉस्ट निकाल लें तो क्या होगा सर, दो हजार और चालीस हजार इंटू में सौ, ये तो ऑर्डरिंग कॉस्ट हो जाएगा। चालीस हजार यूनिट और दो हजार और इंटू में सौ, यानी सर दो हजार। तो सर ये दो हजार का खर्चा होगा plus ordering cost, carrying cost कर दो। कैरिंग कॉस्ट क्या है हमारा दो हजार डिवाइड बाई टू इंटू में टू, तो ये आ जाएगा हमारा कितना, ये ऑल्सो दो हजार। तो टोटल खर्चा यहाँ भी कितना बैठ रहा है, चालीस हजार। तो अगर हम सब मिला जुला के देखें तो हमारा सबसे सस्ता यहीं पे पड़ रहा है। तो आंसर is this, जो कि आपको एग्जाम के अंदर ये लिख के आना था। तो सर पहला क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद बच्चों ने बोला सर लेबर का क्वेश्चन बड़ा टफ आया था, लेबर का करा दीजिए। पिछले वाले क्वेश्चन में किसी को डाउट बताइए सर। ओके मैं रीसेंड कर दूंगा, ठीक है ठीक है। पिछले वाले क्वेश्चन में डाउट किसी को पूछिए, शायद मैं रिकॉर्ड कर भी रहा हूं नहीं कर रहा, ये देखना पड़ेगा। हाँ रिकॉर्ड हो रहा है। चलिए लेबर पे आ जाते हैं, फटाफट से खत्म करेंगे आपका बिना टाइम लिए हुए, बिना टाइम मतलब ज्यादा टाइम ना लेके। ये भी बच्चों ने बहुत बोला सर ये पता नहीं क्या आया नहीं आया, देख लेते हैं पढ़ के क्या है। कहता है अ कंपनी बेसिक वेजेस साठ रुपए पर आवर, यानी बेसिक वेजेस बोलता है भैया साठ रुपए आप आओ और एक घंटे के आपको मिलेंगे। Over time rate evening time, time and one third. कहता है ओवर टाइम जो होगा ना, अगर आप ओवर टाइम करोगे तो आपका जो भी टाइम टेकिंग है, जो भी टाइम है, तो टाइम का तो आपका 60 मिल ही रहा था, प्लस इसका 1/3, एंड बोला है ना इसने एंड 1/3, तो इसके अंदर 1/3 कितना होगा, इसका 1/3 that is 20, यानी ओवर टाइम पे आपको 80 मिला करेगा। और वीके, वीकेंड में काम करोगे, वीकेंड में अगर आप वर्क करते हो तो आपको कितना मिलेगा, 60 और मल्टीप्लाई बाय आपको डबल हो जाएगा, यानी 120। तो सबसे पहले तो ये हो गया हमारा वेज रेट। किसी को दिक्कत, किसी को परेशानी तो बताइए। अब आगे कहता है हमारा नॉर्मल टाइम इतना था, प्लस टाइम 1/3 वाला इतना था और डबल टाइम इतना था। 3 jobs has been worked following period. Job इसमें नॉर्मल टाइम इसके अंदर इतना लगा, ओवर टाइम इतना लगा और वीकेंड इतना लगा, और कुछ नहीं था। You are required to calculate labour cost chargeable each job. Her job में बताइए लेबर कॉस्ट क्या होगा। Where over time work regularly throughout the year policy है। Where over time work specially at required, बोलता है कि पूरे साल हो और एक जब कस्टमर को, तो 2 पॉइंट में इसका जवाब देना है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, टोटल कॉस्ट निकाल लेते हैं सर, टोटल कॉस्ट निकाल लेते हैं। टोटल कॉस्ट कितना आ रहा है, यानी पर आवर रेट एवरेज निकाल लेंगे। कैसे सर, आपका नॉर्मल के लिए क्या लगेगा, नॉर्मल कितने आवर है ये रख लेते हैं आवर, और ये रख लेते हैं रेट, और ये रख लेते हैं टोटल। ठीक है, आसानी से हो जाएगा, आपके लिए भी आसान, मेरे लिए भी आसान। चलिए, आवर कितना है हमारा नॉर्मल, 2,20,000, और रेट कितना लगेगा नॉर्मल बेसिक के लिए 60 रुपए। आगे नॉर्मल के बाद 1/3 वाला क्या है, 1/3 वाला ओवर टाइम 1/3 कितने आवर हैं, 20,000। कितने रुपए, 20,000 1/3 वाले के 80 रुपए के हिसाब से, और डबल वाले के, डबल वाले के, डबल वाले के देखा जाए तो 10,000, और टाइम क्या है 10,120 रुपए। अब टोटल कॉस्ट कर लेते हैं। आवर की अगर हम बात करें तो टोटल आवर हो जाएगा 30 20 2,50,000 घंटे काम हुए हैं, सब ओवर टाइम वगैरह मिला मुला के। एक बार मेरा कंटेंट में कैश फ्लो स्टेटमेंट के टेस्ट के बारे फिर एक्टिव कर दीजिए। क्या हुआ? ठीक है ठीक है, मैं कर दूंगा कर दूंगा।
और मल्टीप्लाई कर देते हैं सिक्सटी। ओ माय गॉड, एक करोड़ बत्तीस लाख, इतना बीस हजार इंटू अस्सी, ये भी सोलह लाख, दस हजार, ये भी बारह लाख। टोटल खर्चा देखें, प्लस सोलह लाख प्लस एक करोड़ बत्तीस लाख, एक करोड़ साठ लाख का खर्चा है ढाई सौ में। तो पर आवर रेट अगर निकालें, पर आवर रेट, तो साहब आपका एक करोड़ साठ लाख डिवाइडेड बाय ढाई लाख, डिवाइडेड ढाई लाख, सिक्सटी फोर, यानी एवरेज अगर देखा जाए ना तो चौंसठ रुपये हर घंटे का दिया जा रहा है, चौंसठ रुपये हर घंटे का खर्चा है। मैं दोबारा इस क्वेश्चन को कंक्लूड करूं, क्वेश्चन में क्या कह रहा था कि भैया हमारे वेज है, अब जो वर्कर मेरे पास काम करेगा, नॉर्मल काम कर भाई तेरे को ओवर टाइम नहीं मिलेगा, साठ मिलेगा। अगर तूने ओवर टाइम करा तो जितना मिल रहा था वो प्लस वन थर्ड और दे देंगे तेरे सैलरी का, यानी अस्सी हो गया। और अगर तू हफ्ते के एंड में आएगा तो ये मिलेगा। इसके बाद इसने कहा अलग अलग जॉब पे अलग अलग काम कर रहे हैं, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा, ओहो ये मिट गया, क्या हो गया, रिड्यू करना पड़ेगा, मैं गलत कर रहा था, ठीक है। यानी मैं क्या कह रहा हूं, अलग अलग टाइम पे पढ़ लेते हैं। लाइन क्या कहता है, लाइन कहता है where overtime is worked regularly throughout the year the policy of the company due to labour shortage. मतलब अगर हम रेगुलरली काम करें तो हमारा आंसर क्या होगा। तो बहुत सिंपल सी बात है सर, आप रेगुलरली काम करते हैं तो क्या होगा, तो जॉब वन, जॉब वन में देखिए कितने आवर है, एक घंटे का चौंसठ है। जॉब वन में अगर आवर निकाले तो तैंतीस एक चौंतीस सौ घंटे। जॉब टू के अंदर पाँच छः छप्पन सौ पचास घंटे। जॉब थ्री में चार और एक पाँच हजार पचास और पाँच हजार पचास तिरपन सौ पचास। जॉब थ्री में तिरपन सौ पचास। आपसे बोला है कि रेगुलरली होगा, इसमें कोई चेंजेस ही नहीं है, ये मतलब होता ही रहता है, इसी तरीके से रहता है। तो एवरेज लेके मल्टीप्लाई कर देते हैं सर, कितने, चौंसठ चौंसठ चौंसठ, न्यू वाले से कॉस्ट शीट करना है, कॉस्ट शीट न्यू वाले से करना है। चलिए मल्टीप्लाई करके दिखा देते हैं। तो चौंतीस सौ इंटू चौंसठ, ओहो चौंतीस सौ इंटू चौंसठ, ये आ गया इक्कीस छिहत्तर सौ, ठीक है। छप्पन सौ, छप्पन सौ पचास इंटू में चौंसठ, ये आ गया छत्तीस सोलह सौ, और तिरपन सौ पचास इंटू में चौंसठ, ये आ गया तीन चौंतीस चौबीस सौ। ये तो आ गई इसकी कहानी, पहला पॉइंट डन। क्या चलिए, तो पहला पॉइंट देखिए समझिए, कहता है कि हमारा रेगुलर ही ऐसा रहेगा, रेगुलर ओवर टाइम लगेगा, रेगुलर सब कुछ लगेगा। तो भैया जब रेगुलर होगा तो हमने क्या करा, वेज को एवरेज मान के निकाल के दिखा दिया कि इसके हिसाब से इतना इतना खर्चा बनेगा। लेकिन जब कस्टमर मांगेगा तो होगा। तो दूसरा पॉइंट बोलता है जब जरूरत होगा तभी ओवर टाइम लगवाएंगे तो क्या होगा, तो भाई साहब हर किसी का रेट अलग अलग हो जाएगा। ऐसे सिचुएशन में हर किसी का अलग अलग हो जाएगा। देखिए जॉब का कर देता हूं मैं, तो हर किसी का रेट अलग अलग हो जाएगा। कितने जॉब है हमारे, one job, second job and third job. चलिए ये जॉब वन ले लेते हैं, जॉब टू ले लेते हैं, जॉब थ्री ले लेते हैं। नॉर्मल टाइम में, नॉर्मल टाइम में जॉब वन में कितना है सर, नॉर्मल टाइम में जॉब वन में तीन हज़ार घंटे और पाँच हज़ार और चार हज़ार, यहाँ पे तीन हज़ार और यहाँ पे पाँच हज़ार और यहाँ पे चार हज़ार, ठीक है। अब नॉर्मल टाइम का जो रेट है वो कितना है सर, सिक्सटी है, वो कितना है सर, सिक्सटी है, वो कितना है सर, सिक्सटी है। तो इसका खर्चा जो आएगा वो आएगा that is छः अठारह एक अस्सी, इसका खर्चा आएगा तीस यानी तीन लाख, इसका खर्चा आएगा चौबीस दो चालीस, ठीक है। अब ओवर टाइम मान लेते हैं जो वन थर्ड वाला ओवर टाइम है, तो इसके अंदर कितना है वन थर्ड वाला, वन थर्ड वाला हमारा ओवर टाइम जो है वो तीन सौ, छः सौ, एक हज़ार पचास, तो तीन सौ, छः सौ, एक हज़ार पचास। और वन थर्ड ओवर टाइम कितने का पड़ रहा था सर? एट्टी, एट्टी एंड एट्टी का। तो that is आपका चौबीस हज़ार, that is आपका अड़तालीस हज़ार, और ये आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये आ जाएगा एक हज़ार पचास इंटू अस्सी, एटी फोर थाउजेंड। इसके बाद डबल वाला, सर डबल वाले का क्या कहता है ओवर टाइम, वीकेंड वाले का, तो वीकेंड ओवर टाइम जो है वो है हमारा सौ पचास तीन सौ, वीकेंड नाम दे दो चलो इसको, सौ पचास तीन सौ, इसका चार्ज कितना एक सौ बीस, तो that is बारह हज़ार एक सौ बीस, that is छः हज़ार एक सौ बीस, that is छत्तीस हज़ार। देख लेते हैं एक बार टोटल खर्चा जो अगर काउंट करोगे ना यहाँ, बस यही पूछा था, बता दीजिए टोटल खर्चा, एक अस्सी, एक अस्सी, एक अस्सी, ओहो एक अस्सी प्लस चौबीस हज़ार प्लस बारह हज़ार, दो लाख सोलह हज़ार। इसके बाद तीन लाख अड़तालीस हज़ार, टू फोर्टी, तीन साठ, तो ये आ गया हमारा। अगर स्पेसिफिकली डिमांड के हिसाब से होगा तो जितना डिमांड होगा उसके हिसाब से ओवर टाइम के लिए बुलाएंगे, रेगुलरली रहेगा तो हम एवरेज कर देंगे। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर जो कि दस नंबर में आया था आपका, एक लेबर का सवाल जो इस टाइप से पूछा गया था ओवर टाइम के बारे में, ठीक है। किसी का डाउट हाँ या ना बता दीजिए, किसी का डाउट है तो इसमें कमेंट में। सर मैंने कॉस्ट शीट, रिकंसिलेशन, मटेरियल, थोड़ा ओवरहेड, थोड़ा प्रोसेस, थोड़ा थोड़ा मत करिए, अभी टाइम है दीप्ति आपके पास, आप मटेरियल पूरा करिए, ओवरहेड भी पूरा करिए, बाकी थ्योरी करनी है, प्रोसेस और ओवरहेड कर, देखिए छोड़िए मत कुछ भी, कोशिश करिए। अभी मैं आपका दिखा दूंगा पैटर्न जो एग्जाम का, सिर्फ वो वो करके जाइएगा जरूर। क्लियर है सर? चलिए।